हेलो फ्रेंज, वेलकम तुमारी यूट्यूब चैनल आरो के वद्धनी, दोस्तों आज हम जानेंगे कच्चे पालक खाने के फायदा ही पालक में मैकनेशियम, विट्रामीस, वर रेशा होता है जो कैंसर की बिमारी के किटानी को शरीर में आने से रोकते है वो लडने में भी सायक होते है वजन कम करने की चाहां रखना वालों को पालक जरूर खानी चाहिए क्योंकि इसमें कैलरी नहीं होती है, साथी इसमें फैट भी नहीं होता है इसमें प्रोटिन की अधिक मात्रा होती है और ये फायदेमंद रहता है हार्ट अटेक या दिल से चुड़ी बीमारिया इससे दूर हो जाती है पालक खाने से शरी में खून बरता है जिससे एनीमिया की बीमारी नहीं होती इसके खाने से रोत प्रदी रोधक शंता बरती है पालक खाने से गटिया के रोग में आरा मिलता है पालक खाने से आकों की रोशनी बढ़ती है साथ ही रात का अंदेरपन की परिशानी को भी दूर करता है इसमें विटामिन C होता है जो की लिडिंग की परिशानी को दूर करता है पालक में विटामिन K भी होता है जो हड़ियों को मजबुत करने में सायक होता है इसे हड़िया मुश्बूत होती है और शरी में कैल्शिम की कमी दूर होती है पालक में फाइबर होता है जिसे पेट की परिशानी जैसे की अलसर, अपरज, कर्ब्स, एसिडिटी दूर होती है गर्ब उती महिला के लिए पालक किसी वर्दान से कम नहीं है इसमें सारे पोशक तत्व होते है जो गर्ब उती महिला के लिए जरूरी है इसके अलावे ये मा के शरी में दूद क्यों भी बढ़ाता है हाई बलर पेशर की परिशानी में पालक खाना बहुत फायदेमंद रहता है पालक खानी से तोचा स्वस्तर होती है साथी तोचा संबंदीत परिशाने भी आदूर होती है जैसे की जूरिया मुहां से दाग दबे पालक का जूस रोज पीड़े से चेरे पर गुलो आता है इससे स्कीन हाइडर्ट रहती है पालक में विटेमिन भी कॉंप्लेक्स होता है जिससे की बाल मुझबुत बंगते है इसलिए बालक की हर परिशाने को भी दूर करते है क्रीम या कोई दवाई उपयोग करने की जगह पालक का जूस रोजाना पिये पालक खाने से दिमाग भी तेज बता है साथ ही याददाश को भी अच्छी तरह से बढ़ाता है पालक बहदी फाइदे मंद होती है जिसमें पाये जाने वाले पोशक तत्व शरीर को बहदी फाइदा दिलाने में सायक होते है अगर से आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लिस लाइक कीचिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो दोस्तों टेक केर स्टे हिल्दी थेंक्यो फोचिंग मैं वीडियो हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टु माई यूटूब